फैटी Liver क्या डायरेक्टली हार्ट की बीमारियों पर असर करता है?
बहुत मामला सीरियस है।
लगभग सारी बीमारियों की जड़ आपका यही है, फैटी Liver. बचे कैसे? क्योंकि ये लोगों ने बहुत कॉमन क्वेश्चन पूछा कि इससे बचे कैसे? फैटी Liver क्या डायरेक्टली हार्ट की बीमारियों पर असर करता है?
बहुत मामला सीरियस है।
लगभग सारी बीमारियों की जड़ आपका यही है, फैटी Liver. बचे कैसे? क्योंकि ये लोगों ने बहुत कॉमन क्वेश्चन पूछा कि इससे बचे कैसे? समस्या तो पता लग गई, निदान क्या है?
फैटी Liver का निदान मैंने आपको एक सिंपल फार्मूला बताया, जरा रिपीट करिए क्या हाइट माइनस
आपका आपका जितना height minus hundred,
height minus hundred, तो 170 में से कितना घटाया? 100।
सौ,
तो वेट कितना होना चाहिए? 70। और अगर फैमिली हिस्ट्री है तो कितना घटाना है?
हम्म, हंड्रेड फाइव या सेवन।
तो पहला रूल है, first rule should not deviate is your weight. Slim and fit and of course handsome. Slim, fit and handsome is the first rule to decrease the chance of fatty liver. And second, of course, you have to see that you are not genetically manufacturing defect.
हम्म,
अगर मतलब sorry to say parents manufacturing defect का मतलब नहीं है कि माँ बाप से अगर आपको मिला है तो आपको एक्स्ट्रा केयरफुल होना है।
समझ गया, समझ गया। माँ बाप से आप जो लेकर आ रहे फैमिली ट्री से
उस समय 100 में से सत, 170 में से 105 घटाए, ये बहुत ज़रूरी।
एक सौ पाँच घटा देना है।
फिर उसके बाद में अपनी वेस्ट, वेस्ट कहाँ होती है ज़रा बताइए आप। हाँ, ये हिप और ये वेस्ट।
हम्म
तो फीमेल्स में वेस्ट और हिप का रेशो कहते हैं पतली कमरिया, वही पतली कमरिया वाला हाल है।
हम्म हम्म
तो अगर आपकी वेस्ट और हिप का रेशो 0.7 फीमेल में, मतलब 28 इंच की कमर और 40 की वेस्ट, तो कितना हुआ?
हम्म,
28 को आप 40 से डिवाइड किया तो 0.7 हो गया। For a female it has to be waist to hip ratio is 0.7 and for men it can be 0.9। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब नेक्स्ट टाइम आप कपड़े खरीदने जाएंगे तो आप याद रखिएगा इसको कि do not fit jeans on to you. यार मुझे वो 40 वाली वेस्ट वाली देना, fit into the jeans,
super.
fit into the jeans. A man with a waist of more than 90 centimetre is unhealthy. चाहे आपकी बॉडी पहलवान वाली भी हो, हमारे यहाँ हैं इतने अच्छे फिजिक वाले आपके कैमरामैन भी हैं, पर याद रखिए कि कमर आपकी for a female and male, the waist to hip ratio for a female is 0.7 and for a man it is 0.9. For a female the waist should not go above 80 centimeter, 80 centimetre से ऊपर की जीन्स नहीं खरीदनी। दर्जी को कह दीजिएगा कि अगर मैं कहूँ तो भी मत बनाना मेरे लिए।
और मेल की किसी हालत में नब्बे से नहीं। और मैंने पहले आपको बताया ना, मैं एक बहुत मेरे दिल के करीब एक बात है, एक पॉडकास्ट नाइयों के लिए, बार्बर्स के लिए कर दीजिए, कर देंगे कि सारे बार्बर अगर सिर्फ जब बाल काट रहे हों, तो हर चार हफ्ते पे जाते ही हैं, बाल काट रहे हैं और ये देख लें कि यार इस बंदे के मस्से हैं या ये काली लाइन है, सिर्फ बार बार ये कह दे कि भैया नाई कह दे कि यार तुम चले जाना, किसी भी डॉक्टर को दिखा लेना, Liver की फैट और हेल्थ चेक करा लेना, मेरा जीवन सफल और भारत के अंदर सब लोग डॉक्टर बन जाएंगे, किसी को Dr.
हम्म। हंड्रेड परसेंट। हम्म। हम्म।
Sarin की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
मैं ये क्लिप काट के देश के सारे नाइयों को टैग करूंगा, स्पेशली वायरल करूंगा।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नाइयों को टैग करना है, क्योंकि और दर्जियों को भी कि मत बनाना तुम जीन, वो कहता रहने दो उसको, जब तक फिट नहीं हो गए तो तुम्हें कपड़े नए नहीं मिलेंगे, पुराने में घूमो, काम हो गया।
हाँ, सुपर सुपर।
दो ही लोग हैं जो हमारे उसको ठीक कर सकते हैं।
मेरे एक मित्र हैं सर, आ, वो हेल्थ कवर करते हैं। जब मैं टीवी चैनल में था तो उनकी मुझे कॉल आई, तो उन्होंने मुझसे कहा कि ऐसे ही वेट को लेके बात होने लगी, तो उन्होंने मुझसे कहा कि तेल ठीक कर लो, Liver पर तेल का बड़ा असर होता है, मुझे नहीं पता कितना सच कितना फसाना। तो उन्होंने कहा कि जो उन्होंने उदाहरण दिया कि कोई भी समस्या होती है तो आ, हम पहले लिक्विड डाइट पे आते हैं, तो अगर आप कोई भी तेल इस्तेमाल करते हैं लेकिन बदल बदल कर इस्तेमाल मत कीजिए, एक तेल कोई भी इस्तेमाल करेंगे तो आप कंपेरेटिवली फिट रहेंगे। क्या इससे इश्यूज होते हैं जो लोग बाहर खाना खाते हैं या जो अलग अलग तेल खाते हैं, इससे भी?
ये पर आप तेल की बात क्यों, घी की क्यों नहीं करते? घी आपके मायने में ख़राब चीज़ है, तो फिर आप तेल की बात क्यों कर रहे हो?
नहीं। तो चलिए तेल घी।
पता है, घी की बात करिए, ghee is very good for liver, इसमें कोई बुराई नहीं कि आप देसी घी खाएं, सफ़ेद मक्खन खाएं, पर उसे पचा लें, पचाना ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म।
तो किसी भी हालत में एनी अदर प्रोसेस्ड ऑयल, उससे देसी घी बहुत अच्छा है, वाइट बटर अच्छा है, और वैसे mustard oil is amongst the best oils, उसमें कोई बुराई नहीं है।
हम्म।
ऑलिव ऑयल ले लीजिए, इतना महंगा विलायत से लाओ, कहीं से लाओ, और अपना देसी मस्टर्ड घी, मस्टर्ड ऑयल, कोई बुराई नहीं है। पर फिर भी मेरे मायने में देसी घी सबसे अच्छा है और मक्खन, पर उसको पचाना पड़ेगा।
हम्म।